जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं और Delhi Police के लिए चल रही स्पेशल कंप्यूटर की क्लासेस में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार सारे प्यारे दोस्त मुस्कुराएंगे और बताएंगे आप सब कैसे हैं। और आप सभी जानते हैं कि पिछले वीक से हमने कंप्यूटर की फ्री क्लासेस आप लोगों के लिए शुरू की हैं और अपने आप में ये क्लासेस किसी भी कंप्यूटर के एग्जाम के लिए हालांकि बेहतरीन क्लासेस है। हमारा फोकस है Delhi Police पर, ठीक है। Delhi Police constable, Delhi Police AW TPO और आपका Delhi Police हेड कांस्टेबल पर हम लोग फोकस करके चल रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे हम क्लास में पढ़ रहे थे आपका हार्डवेयर को। मैंने बोला था चार दिन में हार्डवेयर खत्म होगा, पांचवें दिन आपको ये जो चार दिन में आप सीखेंगे आपको क्वेश्चन बनाने हैं और इस तरह से पढ़ना है कि पांचवें दिन जब प्रश्न बनाओ, यानी कि आप लोग जब शुक्रवार को प्रश्न बनाए तो एक भी प्रश्न गलत ना हो, ठीक है। तो आज की क्लासेस में बच्चे टाइम टेबल मैं आपको हमेशा बताता हूं, Delhi Police के लिए टाइम टेबल है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। Delhi Police कांस्टेबल के लिए है, ठीक है। सुबह सोनवीर सर साढ़े पाँच बजे current affairs, maths Rahul Tewatia sir सात बजे सुबह, कंप्यूटर एक बजे नवीन शर्मा सर यानी कि मैं, और बाद में फिर आपका शाम को सात बजे राहुल शर्मा सर रीजनिंग करा रहे होते हैं। Delhi Police head constable ministerial के लिए इंग्लिश की क्लास अलग से है दोपहर बारह बजे, ठीक है। और Delhi Police head constable AW TPO के लिए साइंस की क्लास है अलग से, धर्मेंद्र सर कराते हैं आठ बजे सुबह। बच जाता है बच्चे आपका जीएस का पोर्शन, तो जीएस के लिए रोज यूट्यूब पर मैं खुद प्रैक्टिस सेट कराता हूं आपको जीएस का। जो बच्चे अभी जीएस से दूर है, अभी सिर्फ आप लोग उस प्रैक्टिस सेट से जुड़िए जो आपका तीन बजे होता है शाम को, है ना, हर रोज होता है, तो उससे जुड़िए। आप लोग अपने नोट्स बनाना शुरू करिए और एक बेहतर स्थिति में आप सिर्फ उसी प्रैक्टिस सेट से अपने आप को जीएस में पाओगे कुछ दिन के बाद में, ठीक है। और सबसे स्पेशल बात है कि उसमें अभी Delhi Police के पूछे गए क्वेश्चंस ही चल रहे हैं जो Delhi Police में पूछे गए हैं, तो सबसे विशेष बात तो यह है, तो उस प्रैक्टिस सेट से आप लोग जुड़े। चलो भाई आगे। और अब बात आती है, अब बात आती है कि अब तक मैंने आपको पढ़ाया मेरे दोस्त इनपुट डिवाइसेस के बारे में। किसके बारे में पढ़ाया था? इनपुट डिवाइसेस के बारे में। एक बार सभी बच्चे थम्स अप करके बताएं, क्या आपको सारी इनपुट डिवाइस क्लियर हैं? कौन सी कौन सी इनपुट डिवाइस हैं और कौन किस तरह का काम वो करती हैं, किस तरह का काम करती हैं? आप कहेंगे हाँ भैया जी इनपुट डिवाइस क्लियर है। अब आते हैं हम आज शुरू करने जा रहे हैं आउटपुट डिवाइसेस को। आउटपुट डिवाइस क्या बोलोगे, क्या शुरू करने जा रहे हैं आज हम? आउटपुट डिवाइस को हम आज शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। देखेंगे, आ जाओ भाई, क्या है आउटपुट डिवाइसेस। तो लिखना वे डिवाइस, वे डिवाइस जिन पर जिन पर डेटा या डाटा आप बोलें, डेटा या डाटा प्रोसेस होने के बाद में देखा जाता है। कैसे देखा जाता है? पहले डेटा इनपुट का काम करेगा, इनपुट डिवाइसेस इनपुट देंगी, फिर वो प्रोसेस होगा और प्रोसेस होने के बाद हमारे पास जो आएगा वो क्या काम करेगा? आउटपुट का काम करेगा। जिन पर डेटा प्रोसेस होने के बाद में, प्रोसेस होने के बाद में देखा जाता है, देखा जाता है, उनको हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। कैसे? आपके घर में स्पीकर है, गाने सुनते हो जिन पर, मेरा रंग दे बसंती चोला, माहे रंग दे बसंती चोला। तो बच्चे जो स्पीकर है इसको पहले क्या दोगे आप लोग? इनपुट दोगे। इनपुट कैसे दे दिया आपने? मोबाइल फोन के माध्यम से आपने इनपुट दे दिया, लीड लगाई, गाने चलाए, लेकिन वो आवाज कहां से आएगी निकल करके? तो डेटा जो गया था, गाना यहां चला, डेटा प्रोसेस हुआ, गाना चल गया, और प्रोसेस होने के बाद वो डेटा कहां दिखा आपको या सुनाई दिया? कहां प्राप्त हुआ डेटा? आउटपुट डिवाइस पर। आउटपुट डिवाइस पर आपका कीबोर्ड है, कीबोर्ड पर आपने एक दबाया, सीपीयू ने उसको प्रोसेस किया, सीपीयू ने समझा कि ये जो यूजर है ये एक दबाना चाह रहा है, और एक को उसने कहां दिखाया फिर आपका टाइपिंग सेक्शन में कि एक दबाया। आप यहां ए लिखोगे, ए प्रेस करोगे तो यहां क्या लिख करके आएगा? ए। तो प्रोसेस होने के बाद जहां आपको दिखता है यानी मॉनिटर, तो मॉनिटर क्या हो गया? आउटपुट डिवाइस हो गई। ऐसी ही बच्चे अगर हम बात करते हैं आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी हैं, तो लिखो कुछ प्रमुख, some important output devices are there, कुछ प्रमुख आउटपुट डिवाइस हैं, ओपी आउटपुट डिवाइस हैं। कौन सी हैं दोस्त आउटपुट डिवाइस? कुछ प्रमुख आउटपुट डिवाइस हैं। नहीं, दोनों लैंग्वेज में होंगे, अभी जिनवाल दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन आपके लिए होंगे, है ना। चलो आ जाओ भी। हेडफोन नहीं, ये जो बच्चे आउटपुट डिवाइस में हेडफोन लिख रहा है मेरे दोस्त सचिन गुजर अहेरा बागपत, नहीं हेडफोन नहीं होगा, क्योंकि हेडफोन जब आप कान में लगाते हो वहां बात भी तो करते हो आप, हेलो बाबू हेलो बाबू, उधर से आवाज आती भी है, तो आउटपुट भी है और इनपुट भी है। हेडफोन जो होते हैं ना कान वाले, वो इनपुट आउटपुट दोनों का काम करते हैं, ठीक है।
तो आउटपुट डिवाइसेस में कौन कौन सी आएंगी हमारी, लिखो भाई। नंबर एक आपका प्रिंटर, सबके बारे में पढ़ेंगे प्रिंटर क्या काम करेगा। और प्रिंटर मैंने बोला था आपसे सबसे लंबा लेक्चर है, और आज की क्लास में हम प्रिंटर और उसके प्रकार पढ़ेंगे। नंबर दो मॉनिटर। दूसरी आउटपुट डिवाइस कौन सी है बच्चे आपकी? मॉनिटर है, बोलो मॉनिटर। और पहली कौन सी हो गई आपकी? प्रिंटर हो गई। नंबर थर्ड स्पीकर, तीसरी आपकी कौन सी है? स्पीकर। आप फोन के द्वारा इनपुट दोगे और ये क्या दे देगा आपको? आवाज के द्वारा आउटपुट देता है। आउटपुट क्या देता है? आउटपुट। ऐसा तो नहीं होता स्पीकर में कुछ दे करके कंप्यूटर पे प्राप्त करते हो, नहीं, कंप्यूटर से यानी कीबोर्ड से इनपुट, मोबाइल से इनपुट, गाना इनपुट दे दिया और उसके बाद आउटपुट इधर आएगा। कीबोर्ड से इनपुट दे दिया, माउस से इनपुट दे दिया, सो कहां होगा? यहां। आपने कोई कमांड दी, स्कैनर से आपने स्कैन कर लिया, आप दुकान पर गए थे फोटोकॉपी पर, तो फोटोकॉपी की दुकान पर आपने दिया उसे आधार कार्ड। आधार कार्ड देने के बाद उसने खोला ये ऊपर वाला हिस्सा, ऊपर वाले हिस्से में रखा आपका आधार कार्ड, इसको बंद करा, कमांड दी यानी इनपुट दे दिया स्कैनर से। क्या बोलोगे दोस्त, इनपुट किससे दिया उसने? स्कैनर से इनपुट दे दिया। बोला भैया इनके आधार कार्ड की एक जिस पर इनकी बुरी सी शकल है उसका एक फोटोकॉपी दे दो। आधार कार्ड में बहुत बुरी शक्ल होती है वास्तव में, मेरी ठीक है थोड़ी, चलो मतलब मेरी और ज्यादा बेकार, अब आप समझ सकते हो। तो बच्चे ये आउटपुट कहां से आएगा? आउटपुट यहां से आपकी पीडीएफ निकल करके आएगी। क्या निकल करके आएगी? आउटपुट में आपकी पीडीएफ आपको मिलेगी, हार्ड कॉपी जिसको बोलते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत? क्या बोल रहे हैं बच्चे? आपको मैंने कितनी बार बताया, मैंने बोला हेडफोन इनपुट और आउटपुट दोनों का काम करता है। इसको इनपुट में रख सकते हैं, हाँ जी। आउटपुट में रख सकते हैं, हाँ जी, बिल्कुल रख सकते हैं। जब इनपुट आउटपुट दोनों का हो गया, आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी है दोस्त। ठीक है, चलो यार, अभी बत्तीस बिट चौसठ बिट पे क्यों आ गए दोस्त आप? अभी मैं आपको कुछ भी नहीं बताया, अभी तो मैंने आईपी एड्रेस आपको पढ़ाऊंगा। कभी भी बेटा एडवांस मत भागो, उस कदम की चाल पर आ, अपना विश्वास रखो जो आपने अभी शुरू किए हैं, लास्ट में मत पहुंचो अभी, है ना? कोई दिक्कत? रेडियो क्या होगा? रेडियो क्या होगा? रेडियो बच्चे जब गाने की आवाज देगा तो उसमें जो स्पीकर है वो आउटपुट हो जाएगा। कैमरा क्या है? कैमरा फोटो ले लेता है, ले लेता है, तो वो इनपुट डिवाइस है कैमरा। हार्ड कॉपी बच्चे अभी बताऊंगा हार्ड कॉपी क्या होती है। हार्ड कॉपी वो होती है जिसको आप छू सकते हैं। कागज, कागज है भाई यहां कोई कागज देना?
एक कागज दो मुझे ला करके। एक तो वो पीडीएफ है जो आप एप्लीकेशन में रोज देखते हो, एप्लीकेशन में आप रोज देखते हो अपने एप्लीकेशन में। एक ये कागज है, इस कागज को आप छू सकते हो, मोड़ सकते हो, ये हार्ड कॉपी हो गई। क्या हो गई? ये हार्ड कॉपी हो गई। लो भाई। और बात करें जो आपको सिर्फ स्क्रीन में दिखता है, ये क्या है? इसको आप छू सकते हो? बताओ। आप मोबाइल, अपने मोबाइल को टच कर सकते हैं सिर्फ, आप इसको नहीं छू सकते हैं। जिसको ना छू पाए वो सॉफ्ट कॉपी है। चलो भाई, ये चौथी आउटपुट डिवाइस है, इसका नाम कौन बताएगा फटाफट से बोलो। ये कौन सी आउटपुट डिवाइस है ये बताओ। गुरुजी रेफ्रिजरेटर क्या है? बेटा रेफ्रिजरेटर कंप्यूटर में आता है। सोचो अब, रेफ्रिजरेटर को आप इनपुट देंगे तो वो आपको आउटपुट देगा ठंडी चीजों पर। कंप्यूटर वाली चीजों की बात करो। प्रिंटर बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे, ये प्रिंटर नहीं है, ये चौथी आउटपुट डिवाइस है प्लॉटर। कौन सी है? प्लॉटर। इसका उपयोग मैं आपको बताऊंगा, इंजीनियरिंग डिजाइन्स में प्रयोग होता है, आगे चल करके पढ़ेंगे। कभी आप मोबाइल अपनी वो सॉरी आप ऐसी दुकान पर गए हैं जहां आपने बाइक वगैरह पर टैटू छपवाया हो? बहुत से लोग कास्ट लिखवाते हैं गाड़ी पर, जैसे आपने देखा हो कभी लिख लिया हमने ऐसे गुजर, ठीक है, देखा है तुमने नंबर प्लेट के पीछे कभी कभी हम लिखवाते हैं क्षत्रिय, तो वो कहां लिखवाते हो आप जाकर के? क्षत्रिय लिख लिया है, किसी ने यादव लिख लिया ऐसे, किसी ने ब्राह्मण लिख लिया ऐसे लिख लिया ऐसे लिखवाते हैं। देखा तुमने गाड़ियों के पीछे लिखा हुआ नहीं, शीशे पर कोई कोई तो लेटर ही निकलवा लेता है पूरे, देखा है बहुत सारे, सब कुछ राजपुताना लिखवा लिया। बोलो भाई, तो ये जो लिखवाए रखते हैं, ये आप गए हो लिखवाने कभी? जाट लिख लिया बिल्कुल, कोई कोई चौधरी साहब लिख लेता, कोई कोई बाबा का नाम लिखवा लेता, बाबा फकीर चंद, बिल्कुल। तो बच्चे वो इसी में लिखा जाता है, वो कमांड कंप्यूटर से कमांड देता है, निकल के आती है चिट सी, उस चिट को निकाल के चिपका लेते हैं। प्लॉटर उन कामों में भी आता है, आप सबने देखा होगा ये। चलो भाई, पांचवी ये कौन सी डिवाइस है, बोलो फटाफट से नाम। चार डिवाइस हो चुकी हैं आउटपुट, कौन कौन सी? आपका प्रिंटर, मॉनिटर और आपका स्पीकर। चौथा हम कमांड देंगे प्लॉटर को, वो हमको डिजाइन्स देता है। पांच, पांचवी बोलेंगे भाई, पांचवी कौन सी है? पांचवी है आपकी प्रोजेक्टर। क्या बोलोगे? प्रोजेक्टर।
प्रोजेक्टर पांचवी आउटपुट डिवाइस है। इसके द्वारा क्या होता है, छोटी चीजों को मैग्नीफाई कर देता है, बड़ा करके देखने के काम आता है। जैसे इन लोगों ने यहां लगा रखा है, इसमें छोटी सी फोन से कनेक्ट करके मूवी देखी और दीवार पर या किसी पर्दे पर इसको चलाया जा सकता है। जैसे आप सिनेमा में मूवी देखने जाते हो, हम सब ऐसे बैठे रहते हैं, सामने हमारे पर्दा होता है, पीछे से प्रोजेक्टर क्या कर रहा होता है, उसको प्रोजेक्ट कर रहा होता है उस पर्दे पर। तो मूवी देखते हैं हम इतने बड़े पर्दे पर। ये सब किसकी वजह से? तो आउटपुट आया है, एक आउटपुट आया। इनपुट किन लोगों ने दिया होगा? जिन्होंने कमांड दी होगी चल रे इनको फिल्म दिखा, तो आउटपुट आया वॉल पर, दीवार पर। ठीक है, ऐसी मशीन होती है दिखने में लगभग ऐसे देख सकते हैं आप। ठीक है, कोई दिक्कत? तो पांचों आउटपुट डिवाइस के नाम याद हैं बच्चे? पांचों आउटपुट डिवाइस के नाम आपको याद हैं या नहीं है? बोलें फटाफट से। ठीक है, चलो अर्नव चौहान बोल देंगे मेरे दोस्त। एक दो बार कमेंट किया करो भाई, एक दो बार। आप अच्छे बच्चे हैं, मैं उम्मीद रख सकता हूं। राजधानी की पुलिस में ड्यूटी करने जाएंगे और कहते हैं कि जो दुनिया की बेस्ट पुलिस हैं उनमें से एक पुलिस है। एजुकेशन का दायरा आप देखोगे, एजुकेटेड लोगों की पुलिस है। तो मैं ऐसी उम्मीद करूंगा कि आप लोग अभी से ऐसे कहते हैं ना कि जो बनना होता है उसमें खुद को ढाल लो। तो सबसे पहले शुरू करेंगे दोस्त प्रिंटर से। क्या होता है? सबसे पहले प्रिंटर से शुरू करेंगे। प्रिंटर क्या करता है हमको आप सभी जान चुके हैं, आउटपुट देगा। लेकिन कैसा आउटपुट देता है? आपने प्रिंट करवाया कभी कुछ? अपना रिजल्ट प्रिंट करवाया? हाँ। आप उसको छू पाते थे या नहीं छू पाते थे? तो याद रख लेना, प्रिंटर सदैव, प्रिंटर सदैव हार्ड कॉपी प्रदान करता है। कैसी कॉपी? हार्ड कॉपी, यानी जिसको हम छू सकते हैं। और स्कैनर सॉफ्ट कॉपी प्रदान करता है। प्रिंटर सदैव हार्ड कॉपी प्रदान करता है। फोटो कॉपी हो गई जैसे, क्या बोलेंगे? Printer always provides a hard copy. कोई दिक्कत दोस्त? हमेशा कैसी कॉपी देगा? बोलेंगे फटाफट से, हार्ड कॉपी प्रदान करता है। चलो भाई इनको उड़ा दो भैया बीच में। हेलो प्रिया जी, इसको उड़ा दो यहां से, ऐसा बच्चा नहीं दिखना चाहिए कोई भी, दूर दूर तक ब्लॉक करो, चैनल पे ही नहीं दिखना चाहिए।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत दोस्त सचिन। प्रिंटर हमेशा क्या देगा? हमेशा हार्ड कॉपी प्रदान करता है। आपसे पूछा जाएगा प्रिंटर के प्रकार, प्रिंटर के प्रकार, प्रिंटर कितने प्रकार का होता है, क्या आंसर करोगे बोलो? प्रिंटर कितने प्रकार का होता है? तो आपका हमेशा आंसर होना चाहिए दोस्त दो प्रकार का होता है। कितने का? Types of printer. Printer के कितने प्रकार होते हैं बोलो भाई? दो प्रकार होते हैं जी। वो दो प्रकार कौन कौन से हैं भैया जी? दो प्रकार की बात करते हैं, वो दो प्रकार कौन कौन से हैं बोलो भाई? वो दो प्रकार होंगे, एक तो होगा आपका इंपैक्ट प्रिंटर, क्या होता है अभी समझ जाओगे और दिमाग में छाप दूंगा बच्चे इस बात को, दिक्कत मत लेना, बस फोकस रखना, अभी आप ही आंसर बताओगे सारा, एक एक प्रिंटर का आंसर बता दोगे। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, क्या बोला मैंने आपसे? प्रिंटर दो तरह का होता है, एक इंपैक्ट होगा दोस्त और एक कौन सा होगा? एक होगा नॉन इंपैक्ट। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कोई दिक्कत? अब दो प्रकार में बच्चे कई बार एग्जाम्स में हमको तीन आंसर देना पड़ता है और कई बार परीक्षा में पूछा गया है, लेकिन कब अगर आपसे पूछे सिर्फ इतना लिख करके कि प्रिंटर के प्रकार कितने, दो, लेकिन बच्चे आपसे पूछ ले प्रिंट करने के आधार पर, ऊपर ही लिखूंगा अभी रुको एक सेकंड, लेकिन आपसे पूछ ले प्रिंट करने के आधार पर, क्या पूछ ले? प्रिंट करने के आधार पर प्रिंटर के प्रकार, ऐसे लिख करके दे दे। On the basis of print, on the basis of on the basis of print how many types of printer, तब आपका आंसर क्या होगा दोस्त? तीन हो जाएगा। सिर्फ इतने शब्द जोड़ेगा प्रिंट करने के आधार पर, और सिर्फ इतना पूछे प्रिंटर के प्रकार तो दो, लेकिन आगे शब्द जोड़ दे प्रिंट करने के आधार पर तो तीन। भैया जी वो तीन कौन से हो गए, वो तीन कौन से हो गए देखना। जो ये इंपैक्ट प्रिंटर है ये दो टाइप का होता है। एक होता है इसमें बच्चे अगर बात करें एक अक्षर की, यानी कि टेक्स्ट प्रिंटर हो गया, जैसे कि इंपैक्ट प्रिंटर का क्या बोलोगे, कैरेक्टर, टेक्स्ट यानी कि अक्षर।
कैरेक्टर प्रिंटर। दूसरा हो गया इसका लाइन प्रिंटर। बोलो भैया, क्या मैंने बोला? इंपैक्ट प्रिंटर कितने प्रकार का होगा? दो प्रकार का। और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की बात करते हैं तो बच्चे इसमें कौन से आते हैं आपके पेज प्रिंटर। पेज प्रिंटर बड़ी आसान चीजें हैं ये, पहली बार पढ़ेंगे तो थोड़ा देखने में लगेगा, लेकिन बस दस मिनट में फैमिलियर हो जाओगे। क्या है प्रिंटर के प्रकार पूछे तो दो प्रकार, दो प्रकार कौन कौन से? इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। कोई दिक्कत? और पूछे प्रिंट करने के आधार पर कितने प्रकार? तीन प्रकार। कौन कौन से? कैरेक्टर, बोलो सारे दोस्त एक बार फटाफट से। कैरेक्टर हो गया, लाइन प्रिंटर हो गया और आपका पेज प्रिंटर हो गया, पेज प्रिंटर हो गया। अब थोड़ा सा इन पांचों के बारे में जान लो, ये पांच नाम जो लिखे हैं मैंने। इंपैक्ट प्रिंटर जो होता है कागज के संपर्क में आता है, कागज के संपर्क में आता है। इंपैक्ट प्रिंटर क्या होगा? कागज के संपर्क में आएगा, यानी टच करेगा। और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर्स कैसे होते हैं? ये दूर से भी स्कैन कर सकते हैं, ये दूर से भी स्कैन कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलो अपने मोबाइल में, मोबाइल में कोई आपके फोटो है, वो आपको प्रिंट करनी है, तो ये उस कागज की आवश्यकता ही इनको नहीं होगी, उस डेटा की इनको आवश्यकता ही नहीं होगी। वो फोन में पड़ा है, आप कमांड दे दो सीधे, वो निकल करके आ जाएगा प्रिंट के रूप में, बिना कागज के संपर्क में आए। आप चाहें तो इसके संपर्क में भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मना नहीं करेगा, ये काम भी करेगा बिना कागज के संपर्क में। लेकिन जो इसकी मीनिंग है इंपैक्ट और नॉन, नॉन मतलब ना, वो इसीलिए है, बिना कागज के संपर्क के, बिना कागज के संपर्क के। कैरेक्टर किसको बोलते हैं बच्चे? चरित्र को। बोलो कैरेक्टर किसको बोलते हैं? चरित्र को बोलते हैं। कहते हैं कि उसका कैरेक्टर अच्छा नहीं है, लेकिन एक कैरेक्टर बोलते हैं लेटर को, अक्षर को, टेक्स्ट को, जो आप टेक्स्ट मैसेज लिखते हैं, तो कैरेक्टर किसको बोलते हैं? अक्षर को। कैरेक्टर प्रिंटर वो होते हैं जो, जो एक बार में, एक बार में एक अक्षर टाइप, एक अक्षर, एक बार में एक अक्षर प्रिंट करे, बस एक बार में एक ही अक्षर। कितना मंदा है रे ये बाबा, अरे बाबा ये कितना मंदा है। लाइन प्रिंटर क्या करेगा, अब नाम से ही देख लो, एक बार में क्या कर देगा, एक लाइन, एक लाइन प्रिंट कर देगा, single line in a time. और ये single page in a time, एक बार में एक पेज। बोलो भाई, एक बार में एक पेज। तो आज जब आप दुकान पे जाते हो कौन से वाले प्रिंटर को यूज करते हो, बोलो फटाफट से। आप सभी लोगों के आंसर कमेंट सेक्शन में देखना चाहूंगा कि आप लोग कितना समझ पाए हैं अभी तक इसके बारे में। आज आप जो दुकान पर जाते हैं तो उनके पास जो वो प्रिंटर है वो एक बार में ऐसे करता है जैसे आपने बोला आधार कार्ड का, एक बार में करेगा एन, एक बार में आई, ऐसे। लाइन प्रिंटर मतलब एक बार में एक, या पूरा पेज एक ही बार में, पूरा पेज एक ही बार में। कौन सा प्रिंटर? पेज प्रिंटर बोलोगे या बोलोगे नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का इस्तेमाल आज होता है, यानी इनका आज नहीं होता जी, ये तो हमने देखे ही नहीं। देखे हैं आपने, मैं बताऊंगा आपने कहां देखे हैं, ठीक है। लाइन प्रिंटर बिल्कुल इस्तेमाल होने बंद हो चुके हैं, ये नहीं देखे होंगे आपने, ये नहीं देखे होंगे। चलो भाई दिखा दूं एक बार, एक बार दिखा दूं, वापस आएंगे फिर। आप कभी अपनी पासबुक की एंट्री करवाने गए हैं बैंक में? जैसे कि पासबुक, पासबुक एंट्री हुई, कराने गए हो दोस्त? कभी नहीं गए हो? अच्छा, रेल का टिकट कभी खरीदा? रेल का टिकट खड़े होकर काउंटर पर रेल का टिकट कभी खड़ा खरीदा आपने दस रुपए का, और उसने एकदम से मशीन चलाई, कहां जा रहे हो जी? दनकौर स्टेशन से शाहदरा, अलीगढ़ से शाहदरा दिल्ली, टूंडला से शाहदरा दिल्ली जा रहे हैं, ऐसे लिख दिया आपने। खुर्जा से दिल्ली, सीधे जाती है ट्रेन, गाजियाबाद से दिल्ली, दादरी से दिल्ली। उसने जो वो टाइप किया, तो जब उसने बोला तो एकदम सदा खच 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 खच, एक एक डॉट को टाइप करती है वो, एक एक अक्षर को, वो सारे। आप कभी डाकघर में, आज तो नए कंप्यूटर है, पुराने वाली मशीन जाओगे ना, पुरानी वाली मशीन में, पोस्ट ऑफिस में जो पुरानी मशीनें थी, वहां सब जगह ये हुआ करता था। ये तो थोड़ा नया सा लगा दिया मैंने, पुराने हुआ करते थे पासबुक वगैरह में। तो ये कैसा है, क्या बोलोगे? ये कैरेक्टर है जो एक बार में एक अक्षर को ऐसे मशीन लगाओ, खच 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 खच, आपका नाम और रुपए लिख देगा पासबुक में। चलो भाई, ये वाले थे लाइन प्रिंटर बच्चे, कौन से थे? ये लाइन प्रिंटर थे जो एक बार में, एक बार में आपका एक लाइन को प्रिंट करते थे। आज इनका इस्तेमाल बंद हो चुका है। चेन प्रिंटर थे, ड्रम प्रिंटर थे, लाइन प्रिंटर के अंतर्गत। चलो मूवी में देखे हैं सर जी, मूवी में देखे हैं। चलो ये वाले तो सबने देखे, ये तो आज के हैं, आज के हैं ये। और ऊपर इसमें स्कैनर जोड़ दो तो बिल्कुल आज वाला। ये ये कौन सा है? ये पेज प्रिंटर है जो एक बार में पूरे पेज को प्रिंट कर देता है, पेज प्रिंटर हो गया। तो थोड़ी सी इमेज बनी तीनों प्रिंटर की। बोलो दोस्त, थोड़ी सी इमेज बनी तीनों प्रिंटर की या नहीं बनी? तो मैंने बोला भैया, मैंने आपसे बोला कि प्रिंटर जो होते हैं ना, प्रिंटर जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट, कागज के संपर्क में आने वाले और कागज के संपर्क के बिना काम करने वाले। तीसरा होता है आपका, जब हम बांटेंगे किसके आधार पर, प्रिंट के आधार पर। जो एक बार में एक अक्षर प्रिंट करेगा उसको कैरेक्टर बोलेंगे, जो एक बार में एक लाइन प्रिंट करेगा उसको लाइन प्रिंटर, जो एक बार में एक पेज प्रिंट करेगा उसको पेज प्रिंटर बोलेंगे। नो डाउट, कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। तो भैया जी इनके थोड़े थोड़े एग्जाम्पल बता दो हमको, कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कैरेक्टर प्रिंटर के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, कैरेक्टर प्रिंटर के एग्जाम्पल इसका रखना बच्चे, एक तो डीएमपी, डीएमपी, डीएमपी का क्या मतलब है? Dot matrix printer, dot matrix printer, DMP क्या बोलोगे? Dot matrix printer. और डॉट मैट्रिक्स क्योंकि डॉट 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 एक बार में एक अक्षर को लिखता है। और ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहां इस्तेमाल होते हैं? रेलवे और डाकघर में। अभी क्वेश्चन पूछूंगा आपसे, रेलवे और डाकघर में इस्तेमाल होने वाला प्रिंटर कौन सा है? कई एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है कंप्यूटर में। कौन सा होता है रेलवे और डाकघर में कैरेक्टर का कौन सा? डीएमपी, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है। ठीक है, चलो भाई डीएमपी। दूसरा एग्जाम्पल लेंगे इसका, एक एग्जाम्पल तो हो गया डीएमपी, इसका दूसरा एग्जाम्पल लोगे डीएसपी प्रिंटर। इसको बोलते थे बच्चे डेजी व्हील प्रिंटर। क्या बोलोगे? Daisy wheel printer.
Daisy wheel printer. और पूरे भारत की मैं तुम्हें बात करता हूं, ये प्रिंटर ऐसे थे बेचारे, बिजली बहुत कम लेते थे। रेलवे और डाकघर में आज भी हैं, बहुत जगह हैं। तो ये बेचारे बिजली कम लेते हैं, खर्चा कम आता है इनमें, इसीलिए पूरे भारत में सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाले कौन से प्रिंटर है पता है आपको? बहुत ज्यादा सरकारी कार्यालयों में तो सबसे ज्यादा आपके रेलवे और डाकघर में डीएमपी प्रिंटर ही इस्तेमाल होते हैं। मेरे यहाँ के डाकघर में है जी। भूपेंद्र यादव जी कह रहे हैं बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। भाग के डाकघर तो नहीं पहुंच के देख के आऊं। चलो बोलो भाई एक बार, चलो चलो चलो। अगर मैं बात करता हूं लाइन प्रिंटर के एग्जाम्पल, लाइन प्रिंटर के एग्जाम्पल लिखना, चेन, चेन प्रिंटर और आपका ड्रम प्रिंटर, लेकिन आज इनका इस्तेमाल नहीं होता है। लिख लेना, लाइन प्रिंटर आजकल इस्तेमाल नहीं होते। कहीं भी आप अपना किसी कोने में लिख लीजिए, लाइन प्रिंटर आजकल इस्तेमाल नहीं होते हैं। चलो भाई, बात आई बच्चे पेज प्रिंटर का एग्जाम्पल कौन कौन से प्रिंटर हो जाएंगे, किसका? Page printer. तो पेज प्रिंटर तो मैंने बोला आज वाले जितने भी प्रिंटर हैं, तो पेज प्रिंटर में आपके आते हैं दोस्त कौन कौन से? इंकजेट, समझना, इंकजेट प्रिंटर, और इसके साइड में यहां आप लोग दो लाइन छोड़ना। नंबर एक इंकजेट प्रिंटर हो गए, नंबर दो लेजर प्रिंटर हो गए। कौन से प्रिंटर? लेजर प्रिंटर हो गए। लेजर प्रिंटर जिसमें लेजर किरणों का यूज होगा। और तीसरे हो गए आपके, तीसरे हो गए दोस्त आपके थर्मल प्रिंटर। क्या बोलोगे? तीसरे कौन से हो गए? थर्मल प्रिंटर हो गए। क्या बोलोगे? इमेज क्लियर है बच्चे? दिमाग में आंख बंद करो एक बार अपनी, और मैंने शुरू से जो बोला है एक बार आंख बंद करके सोचो। वादा करता हूं आपके दिमाग में छप चुका होगा। इतनी शक्ति तो, इतनी शक्ति का संचार तो मैं आपके अंदर कर सकता हूं। तो क्या बोलोगे? प्रिंटर आपके दो प्रकार के जी, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। और जब हम आंखें बंद करके स्कैन प्रोसेस बोलते हैं इसको याद करने का, जो चीज एक बार बोल दी वो आजीवन याद। दो प्रकार के इंपैक्ट नॉन इंपैक्ट, उसको बांट सकते हैं कैरेक्टर में, फिर किसमें, लाइन में, और लाइन के बाद में फिर चेन। कैरेक्टर, लाइन और सॉरी फिर फिर चेन नहीं, पेज प्रिंटर में। पेज प्रिंटर के एग्जाम्पल कौन कौन से हुए? Inkjet printer, laser printer, thermal printer, chain printer और ड्रम प्रिंटर। एक्स इसलिए लगाया क्योंकि आजकल ये इस्तेमाल नहीं होते। चित्र में आपको दिखा चुका हूं इनका। कैरेक्टर प्रिंटर जो एक बार में एक प्रिंट करता था, डीएमपी और डीएसपी, डेजी व्हील प्रिंटर। ठीक है, कोई दिक्कत भाई दोस्त बोलो एक बार।
बहुत शानदार। तो कभी भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लेगा मेरे दोस्त, बता दोगे कि लेजर प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है? बोलो, बता दोगे या नहीं बताओगे? इंक जेट जो प्रिंटर होगा बच्चे, इसमें हमेशा इंक का प्रयोग होता है। जैसे ब्लैक एंड व्हाइट है तो ब्लैक स्क्रीन आएगी, ब्लैक आपको उसमें स्याही डालनी होगी, इंक का प्रयोग होगा, इसीलिए इंक जेट। इसलिए कौन से हैं? Ink jet. और इंक में भी अगर आप देखें ध्यान से तो भैया जी जो ब्लैक इंक होती है, अब वो बहुत गहरी बात हो जाएगी, वो केमिस्ट्री की बात हो जाएगी कि ब्लैक इंक किससे, कार्बन से बनती है। ब्लैक इंक किससे बनती है? वो कार्बन से बनती है। जो ब्लू इंक होती है, अगर आपको कलर प्रिंट आउट चाहिए, ब्लू होगी, उसके लिए आयरन का इस्तेमाल होता है। ऑरेंज कलर जो होता है आपका, ऑरेंज कलर, उसके लिए मॉलिब्डेनम, रासायनिक तत्व है ना, आप केमिस्ट्री में पढ़ते होंगे, मॉलिब्डेनम का इस्तेमाल होता है। ये बातें बड़ी कॉमन बातें हैं। रेड कलर जो है, रेड कलर के लिए किसका? क्रोमियम का इस्तेमाल होता है। रेड कलर के लिए किसका? क्रोमियम का इस्तेमाल होता है। और क्रोमियम आपका कैडमियम से भी बनता है। रेड, रेड किससे? कैडमियम से भी बनता है, दोनों का इस्तेमाल होता है। और क्रोमियम कैडमियम से ही हम लोग येलो भी बनाते हैं। ऐसे ये कलर्ड आते हैं आपके कि हम पेज को कलर कर पाते हैं। लेकिन बच्चे अगर आपसे पूछा जाए कि लेजर प्रिंटर में फिर किसका इस्तेमाल होता होगा, लेजर प्रिंटर में, तो क्या बोलोगे? लेजर प्रिंटर में किसका इस्तेमाल होता होगा? बोलो भाई। सारे दोस्त बोलेंगे क्या कोई इस बारे में जानता है? भाई इंक जेट प्रिंटर में तो इंक इस्तेमाल कर ली भैया जी। अगर कोई पूछने लग जाए कि लेजर प्रिंटर में किसका इस्तेमाल होता है, और कंपटीशन में बहुत पूछा गया, बहुत पूछा गया आपका, क्या बोलोगे? सूखा पाउडर इस्तेमाल होता है। इंक गीली होती है, ये होता है सूखा पाउडर। और सूखा पाउडर ये दरअसल में इसी को हम बोलते हैं टोनर। क्या बोलते हैं? टोनर। तो लेजर प्रिंटर में प्रिंट के लिए किसका इस्तेमाल होगा? क्या बोलोगे? सब बच्चों का आंसर आना चाहिए टोनर। बोलो, सारे दोस्तों का आंसर चाहता हूं, क्या बोलोगे? टोनर बोलते हैं। और ये दरअसल में टोनर क्या होती है? ये कार्बन डस्ट होती है, कार्बन धूल होती है। क्या बोलोगे? कार्बन धूल होती है। थर्मल प्रिंटर में बच्चे किसका इस्तेमाल होगा? अगर थर्मल प्रिंटर की बात करते हैं, इसमें आता है आपका फोटोक्रोमिक ग्लास का।
ग्लास। आपने कभी आठवीं नौवीं में अगर साइंस पढ़ी हो तो हम लोग देखते थे फोटोग्राफ, जो फोटोक्रोमिक कांच होता था, फोटोग्राफिक प्लेट भी हम पढ़ते थे, फोटोक्रोमिक कांच भी हम पढ़ते थे। तो एक विशेष तरह का कांच होता है, फोटोक्रोमिक ग्लास का प्रयोग होता है, प्रयोग होता है। और लेजर की फुल फॉर्म तो जानते हो नहीं जानते? लेजर, लेजर की फुल फॉर्म जो नहीं जानता होगा वो नोट कर लेना। अब एक बार मुझसे जो भी कुछ भी मैंने पढ़ाया है वो सारा बोल दो मेरे दोस्त, क्या बोला मैंने आपसे? हम सब कर दोगे, सब कुछ याद है, कहीं से कोई भी क्वेश्चन पूछूंगा। लेजर का फुल फॉर्म होता है light amplification, light amplification by stimulated emission of radiation, stimulated emission radiation. GS वाले पोर्शन में बहुत पूछी जाती है, है ना, और लेजर प्रिंटर में तो पूछी ही पूछी जाएगी। लाइट एम्पलीफिकेशन स्टिमुलेशन बाय, क्या बोलोगे? Light amplification by stimulated emission of radiation. उद्दीपित प्रकाश द्वारा संवर्धन जो किया जाता है उसको लेजर बोलते हैं। आज तो सब जगह इस्तेमाल होता है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत गजब, बहुत शानदार, ठीक है, याद रखेंगे इसको। तो क्या बोला, इंकजेट हम कहां इस्तेमाल करते हैं जी? इंकजेट आप जान सकते हैं, इंक वाले तो हम अपने ऑफिस में इस्तेमाल करते हैं। टोनर लेजर ज्यादा इफेक्टिव नहीं है, इंकजेट सबसे अच्छे हैं, सबसे अच्छे हैं, ठीक है। और थर्मल प्रिंटर जो फोटोक्रोमिक ग्लास का इस्तेमाल करता है, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है एटीएम में। कहां? एटीएम। ये दोनों ऑफिस यूज, घर के यूज के लिए हो गए, लेकिन दोनों में अच्छा कौन? इंकजेट। सबसे अच्छा इंकजेट प्रिंटर है। थर्मल प्रिंटर कहां? जो आपको रसीद मिलती है, रसीद मिलती है एटीएम से पैसे निकाल के ले जा रहा है, अरे भैया इतने पैसे ले गया, इतने पैसे ले गया। कृतिका चौहान गुड़िया प्लीज, लड़कियां ऐसे नहीं कहती गुड़िया, अब तुम लड़के हो तो बात दूसरी है। हमारे यहाँ लड़कियों को तुम कह रहे हो चरण छूने की, चरण स्पर्श, हम लड़कियों को कभी चप्पल के भी हाथ नहीं लगाने दे, चप्पल के भी नहीं। हाँ कभी कभार ऐसे बहन भाई के बीच में ज्यादा प्यार होता है तो ऐसे पॉलिश वॉलिश करवानी है, लेट हो रहे हो तो बहन कर दे थोड़ी जूते से पॉलिश, जब करवा लेते हैं, है ना। कोई दिक्कत भी? कोई दिक्कत? आगे चलें, बोलो एक बार आगे चलें सभी दोस्त, सारे दोस्त बोलोगे।
आगे आएंगे भाई, प्रिंटर हम पढ़ चुके आपका। अब एक चीज पर आ जाओ, किसी प्रिंटर के बारे में नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट बात है। किसी प्रिंटर की गुणवत्ता यानी कि क्वालिटी, किसी प्रिंटर की गुणवत्ता कैसे पता चलेगा कि कोई प्रिंटर अच्छा है या नहीं है? जैसे आप क्रिकेटर को देखते हो, अच्छे रन बनाता है कम गेंदों में तो बढ़िया क्रिकेटर है। जैसे दुबे जी खेले कल, आईपीएल देखा नहीं देखा, बढ़िया खेले। तो जो गुणवत्ता है, जो क्वालिटी है, किसी प्रिंटर की गुणवत्ता क्वालिटी उसके डीपीआई से पता चलती है। मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क करना इस बात को, जर्नल एग्जाम्स में कई बार पूछा है, प्रिंटर की गुणवत्ता तय करता है डीपीआई। और डीपीआई का क्या अर्थ होता है? डॉट्स पर इंच। क्या बोलोगे? डॉट्स पर इंच, ये होता है आपका डीपीआई। तो किसी प्रिंटर का जब प्रिंट करेगा, मान के चलो भाई, एक तो एक ने तो प्रिंट किया एस, एक ने प्रिंट किया है एस ऐसा, एक ने प्रिंट किया है एस ऐसा, पता तो चल रहा है एस सा है, पर यहां कंफ्यूजन होने लगे पांच, एक ने बहुत ही हल्का कर दिया ऐसे, एक ने और हल्का कर दिया, तो ये डॉट्स है। तो डॉट्स जितने ज्यादा मिले हुए होंगे इसी को बोलते हैं डीपीआई, तो उतना ही गाढ़ा, उतना ही साफ अक्षर बन के आता है। तो किसी प्रिंटर की गुणवत्ता किससे जांचते हैं बच्चे, बोलो सारे लोग? डॉट्स पर इंच से नापते हैं। क्या बोलेंगे? डॉट्स पर इंच से नापते हैं। कोई दिक्कत? बोलो फटाफट से। सर आपने एबीसी कंप्यूटर बताया, बनाया, बताया था और ये नहीं बताया था, वो कब बना था? तो बेटा देख लो चिराग बंसल, एबीसी कंप्यूटर कब बना था। इतनी छोटी चीजें, कॉमन चीजें, तो आपके दिमाग में कोई प्रश्न आ रहा है तो आप भी सर्च कर सकते हैं। एबीसी कंप्यूटर 1937 में बना था दोस्त। कब बना था? 1937 में बना था। छोटी चीजें तो आप लोग रिसर्च करना सीखो, है ना। दिमाग में कोई क्वेश्चन आया नहीं मिल रहा सॉल्यूशन तो मुझसे पूछो, मुझसे पूछो, है ना। मुझसे कहां पूछोगे? मैसेज करो, है ना। मैसेज कहां कर सकते हो? कोई डाउट ग्रुप नहीं, आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, official underscore Naveen underscore Sharma underscore R W A, small में लिख करके, है ना, मिल जाऊंगा मैं तुमको। पहले वैसे बहुत सारे बच्चों ने कर रखा है तो वो अपना आप ही आ जाता होगा सजेशन में। लेकिन काम की बात पूछना, काम की बात पूछना, पता है ऐसा हुआ, डाउट ग्रुप था हमारा टेलीग्राम का, खाकी बैच का, उसमें लगभग सैंतालीस हजार बच्चे हैं। अब मैंने जाकर के उसमें रिप्लाई करने शुरू किए, रिप्लाई करे तो बच्चों के पर्सनल मैसेज आने लग गए। अब कोई कोई बच्चा ऐसा हो जाता, मैसेज देख के कह रहा गुरुजी मेरे मैसेज का जवाब क्यों नहीं दिया, आठ दिन हो गए उसके मैसेज को। यार मैं तुम्हें क्या बताऊं कि ये तीन हजार बच्चों ने एकदम से एक ही दिन में मैसेज कर दिया इधर से कूद के।
मैंने बच्चों को थोड़ी सी प्रेरणा दे दी कि मेहनत करो, वो कूद के इंस्टाग्राम में आ गए। कोई कह रहा जी मेरी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, कोई कह रहा जी पैसों से मदद कर दो, कोई कह रहा मेरे दोस्त की ये मम्मी बीमार है कुछ पैसे दे दो, कोई कह रहा मेरे कोर्स फ्री करवा दो। मतलब यार इस तरह की बातों के लिए प्लीज आप टेक्निकल टीम से बात करें। चलो, किसी प्रिंटर की गुणवत्ता आगे आएंगे। एक होता है शब्द आपके सामने मोनो प्रिंटर। मोनो प्रिंटर क्या होते हैं? मोनो प्रिंटर होते हैं जो सिर्फ एक रंग में प्रिंट करते हैं। जैसे ब्लैक हो गया, सिर्फ ब्लैक इंक इनमें इस्तेमाल होती है, एक रंग में प्रिंट करते हैं। भाई आप पीडीएफ लेकर के आए, आपने पीडीएफ निकलवाई तो ब्लैक ब्लैक इंक की तो इस्तेमाल हुई, इसमें व्हाइट पेज था, हमको लगा ब्लैक एंड व्हाइट है। और बच्चे मोनो प्रिंटर, मोनो मतलब होता ही एक है, मोनो मतलब एक, एक होते हैं आपके कलर प्रिंटर। कलर प्रिंटर क्या काम करते हैं? कलर प्रिंटर करते हैं एक से अधिक रंग में प्रिंट करते हैं, वन प्लस कलर, एक से अधिक रंग रंग में प्रिंट करते हैं, एक से अधिक रंग में प्रिंट करते हैं। कोई दिक्कत भी इस बात में? और बाकी का हम कल पढ़ लेंगे। मॉनिटर क्या है आपका, और ऐसी डिवाइसेस भी जो दोनों का काम करती हैं, दोनों का काम, दोनों का काम मतलब इनपुट आउटपुट दोनों का। बहुत धन्यवाद विशाल त्रिवेदी जी, बहुत गजब। ठीक है, तो जिन प्यारे दोस्तों ने पहले तो क्लास को लाइक नहीं किया है वो क्लास को फटाफट से लाइक कर देंगे। आप लोग अपने आप कर दिया करो यार, लाइक शेयर तो जबरदस्त तरीके से करो एक बार। और कंप्यूटर की बुक के बारे में मैं आपको बताना चाहता था बच्चे, कंप्यूटर की बुक इसके बारे में बच्चे पूछते हैं, कॉलिंग टीम आईवीआर के पास लगातार फोन आए जा रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूं इस किताब में लगभग बच्चे पंद्रह दिन लगेंगे। और आज ही मैं इसका जो एमएस वर्ड है, एमएस वर्ड और आपका एमएस एक्सेल, एमएस एक्सेल वाला जो चैप्टर है वो मैं आज फाइनलाइज इसका कर रहा हूं। उसके बाद में आपका फिर ईमेल वाला जो चैप्टर होगा, क्योंकि देखो मेजर चैप्टर बता रहा हूं जहां से क्वेश्चन आपके बनेंगे। ईमेल हो गया, नेटवर्क एंड कम्युनिकेशन से क्वेश्चन आपका बनेगा, नेटवर्क एंड कम्युनिकेशन यहां से क्वेश्चन बनेगा। प्रोटोकॉल्स होती है ना ईमेल में, इनसे बहुत क्वेश्चन बनता है। बाकी सबका वेटेज अलग है, इन चैप्टर्स का वेटेज अलग है। नेटवर्क हो गया आपका, कम्युनिकेशन हो गया, इसी में आ गया आपका इंटरनेट भी, क्या आ गया इंटरनेट भी। ये पांच चैप्टर हमारे फोकस पर रहेंगे और पांच चैप्टर से जितनी आसानी से आपको बच्चे इस कंप्यूटर की बुक में समझाया जा सके, चित्र के साथ में वो समझाया जाएगा, ठीक है। तो बहुत जल्दी आएगी। बाकी चैप्टर्स नहीं है क्या जी, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सब कुछ है। मैं बता रहा हूं ये मेजर चैप्टर हैं, ये मेजर चैप्टर हैं, क्योंकि पिछली बार क्वेश्चन इनसे बने तो शायद अब की बार भी इनसे बने, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि बाकी से इस बार ना बने। ऐसा हो सकता है इस बार बाकी से बन जाए। क्योंकि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल जब आप देने गए तो आपने क्या सोचा था कि एमएस वर्ड से सारे क्वेश्चन बनेंगे? नहीं, सच बोल रहा हूं ना, ऐसा नहीं सोचा था आपने। तो बच्चे कंप्यूटर की किताब बहुत बेहतरीन और बहुत शानदार किताब होगी। मैं स्वयं इसका एक एक अक्षर मॉनिटर करूंगा, प्रॉमिस। एक एक अक्षर इसका मॉनिटर करके आपके पास आएगा। जो कुछ आपके लिए जरूरी है इन क्लासेस से भी, उसके अलावा और क्या आपको दे सकता हूं वो भी प्रयास करूंगा। अपनी क्लासेस का अध्ययन करूंगा कि मैंने क्या आपको पढ़ाया है, कहीं कुछ छूटा तो नहीं है। इन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए किताब आएगी। तो अपना ख्याल रखें बहुत बहुत सारा सभी बच्चे, और कमेंट सेक्शन में प्यारे दोस्त बिल्कुल बताना ना भूलें कि आपको क्लास कैसी लगती है। मैं आपको पिछली क्लास के कुछ कमेंट्स पढ़ के बताता हूं, दो बच्चों के, जो बहुत ही अच्छे कमेंट्स मुझे लगे, ठीक है। तो मतलब इन शब्दों की एक कीमत होती है दोस्त, इन शब्दों की एक बहुत बड़ी कीमत होती है। चलो भाई, ये कंप्यूटर की क्लास है कल की, और इस कंप्यूटर की क्लास में देखो बच्चे ने लिखा है, स्क्रीनशॉट भी लिए थे मैंने। मैं हमेशा कमेंट्स पढ़ता हूं आप लोगों के, हमेशा। चलो, एक बच्चे ने तो बोला क्लास बहुत शानदार थी और हमें जो कंप्यूटर चलाया था वो बहुत पहले चलाया था। जब आप चीजें एक्सप्लेन कर रहे थे तो चीजें अपने आप माइंड में उनकी इमेज बन रही है और समझ में आ रही हैं। कंप्यूटर जैसे सब्जेक्ट को बहुत इजी बनाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये कह रहे हैं हमारे दोस्त, इनका नाम है, दोस्त है गुड़िया पता नहीं, अमिता दरवाई, अमिता दरवाई है, ठीक है। सर आप मेहनत करते हो, आपकी क्लास सारी अच्छी होती हैं और ये मतलब आप सब लोगों का प्यार है। Thank you so much sir. मैं सुपर टेट की तैयारी कर रही हूँ, कंप्यूटर पहली बार इतना अच्छा लगा पढ़ करके। तो बच्चे आप लोग सिर्फ पढ़ते जाएं, मैं सिर्फ आपसे एक प्रॉमिस कर सकता हूं कि वो प्रॉमिस है कि आप कंप्यूटर में दस बटे दस स्कोर करके आएंगे, या सुपर टेट में पांच क्वेश्चन कंप्यूटर के आते हैं आप पांच बना करके आएंगे। राजस्थान पुलिस में दस क्वेश्चन आते हैं कंप्यूटर के, आप दस के दस प्रश्न बना करके आएंगे दोस्त, वादा करता हूं। लेखपाल में जो भी आपके दो क्वेश्चन मैक्सिमम एक से दो क्वेश्चन मिलेगा आप बना के आएंगे, और भी किसी भी परीक्षा का कंप्यूटर का प्रश्न आप बना के आओ, ठीक है। बहुत संक्षिप्त है, बहुत थोड़ा सा हम पढ़ते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद क्लास करने के लिए आप, आप आते हैं, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।